जय माता दी दोस्तों, मैं रोशनी शुक्ला आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ jivan_ka_mantra यूट्यूब channel पर। दोस्तों, घर में मंदिर एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर सकारात्मक शक्तियों का वास होता है। हम सभी अच्छे कार्यों की शुरुआत करने से पहले घर के मंदिर में माथा टेकते हैं और हाथ जोड़ते हैं। घर का मंदिर सभी सदस्यों को नेगेटिव एनर्जी से बचाकर घर में पॉजिटिव माहौल बनाए रखता है। घर में दो तरह की ऊर्जा पाई जाती है। पहली तो ऊर्जा होती है वो है शुभ और दूसरी होती है अशुभ। घर में शुभ ऊर्जा के संचार के लिए घर में मंदिर होना बेहद ज़रूरी होता है। घर में मंदिर या पूजा के स्थान नियत होने से तमाम तरह की समस्याएँ अपने आप ही दूर हो जाती हैं। इससे घर में आर्थिक समृद्धि बनी रहती है। घर के लोगों में आपसी तालमेल बना रहता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, आपके नियमित पूजा पाठ और मेहनत करने के बावजूद काम नहीं बनते। इसकी वजह आपके घर में मौजूद मंदिर भी हो सकता है, क्योंकि मंदिर या पूजा का स्थान का पूरा लाभ तभी हो सकता है जब मंदिर स्थापित करते समय कुछ बातों का ध्यान रखा जाए। तो कौन सी हैं वो बातें, चलिए आपको बताते हैं। घर का मंदिर स्थापित करने का सबसे शुभ स्थान होता है ईशान कोण, यानी कि घर का उत्तर और पूर्व का कोना। इसीलिए आप अपने मंदिर को इसी दिशा में रखें। मंदिर कभी भी ज़मीन पर ना बनाएं। मंदिर इतनी ऊंचाई पर हो कि आपकी छाती और भगवान के पैरों का लेवल बराबर हो। अगर आपका अलग पूजा रूम है तो इसकी दीवारों का रंग पीला, हरा या फिर हल्का गुलाबी रखें। घर का मंदिर हमेशा लकड़ी का रखें। वास्तु के मुताबिक लकड़ी गुड लक लाती है। अगर आप संगमरमर का मंदिर रखना चाहते हैं तो वो भी रख सकते हैं। इससे भी घर में सुख, शांति और समृद्धि आती है। मंदिर में जलने वाला दिया हमेशा मंदिर के दक्षिण पूर्व दिशा में रखना चाहिए। इससे घर में धन दौलत, खुशी और पॉजिटिव एनर्जी आती है। इसके अलावा अगर आपका मंदिर बेडरूम या किचन में हो तो पूजा के बाद उसे एक पर्दे से ढककर रखें। मंदिर और बाथरूम की दीवार कभी भी एक नहीं होनी चाहिए। साथ ही ध्यान रखें कि अगर आपके घर का मंदिर दूसरे फ्लोर पर है तो ठीक उसके नीचे टॉयलेट नहीं होना चाहिए। अपने मृतकों और बुजुर्गों की फ़ोटो को कभी भी भगवान के आसपास नहीं रखना चाहिए। कई बार घर में मंदिर में गुम्बद लगवा लेते हैं। शास्त्रानुसार घर के मंदिर में गुम्बद बनवाना या रखना शुभ नहीं माना जाता, क्योंकि जिन मंदिरों में गुम्बद बनवाया जाता है उनमें उस गुम्बद पर कलश व ध्वज चढ़ाना अनिवार्य होता है और मंदिरों के कलश व ध्वज खुले आसमान के नीचे होना जरूरी है। कहा जाता है कि कलश व ध्वजा से ऊंचा कुछ भी नहीं होना चाहिए। अगर दूर से भी आप कलश या गुम्बद का दर्शन कर प्रणाम कर लें तो आपकी प्रार्थना सुन ली जाती है।
इसलिए घरों के अंदर रखे मंदिर में गुम्बद नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हमारे चैनल की पुरानी और आने वाली वीडियोस देखने को मिलती रहें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार। ईश्वर करे आपका दिन शुभ हो।